हेलो दोस्तों, Be Wise and Wealthy channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज है six of August 2021 and आज था दोस्तों अंतिम और आखिरी दिन चारों आईपीओज में अप्लाई करने के लिए। तो आई होप दोस्तों आपने अपना पैसा सोच समझ के लगाया होगा चारों आईपीओज में। लेकिन दोस्तों एक बात आपको बताऊं सच्ची सच्ची कि यहाँ पर दोस्तों मुझे लग रहा है कि हमारे जितने भी RETAIL निवेशक भाई हैं चारों आईपीओज में दोस्तों दबा के यहाँ पर पैसा लगाया है, चारों आईपीओज में अप्लाई किया है, क्योंकि नंबर्स देख के तो भैया ऐसा ही लग रहा है। और यहाँ पर थोड़ी बहुत उम्मीद जग रही थी कि किसी आईपीओ में नंबर आ जाएगा, अब वो दोस्तों उम्मीद भी धूमिल होती हुई नजर आ रही है। तो जी हाँ दोस्तों, अमेजिंग नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। अभी आपके सामने पूरा यहाँ पर डिटेल में हम चर्चा करेंगे नंबर्स की, कितना रहे हैं subscription, सारी बातें करेंगे। और exxaro टाइल्स के रिगार्डिंग दोस्तों मेरे पास कई डाउट्स आ रहे थे, तो इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूं, क्योंकि टी टू टी सेगमेंट में exxaro टाइल्स का आईपीओ फॉल करता है, तो उसके रिगार्डिंग कुछ डाउट्स हैं वो मैं क्लियर करूंगा। साथ ही साथ कितना ग्रे मार्केट प्रीमियम चल रहा है आज की डेट में इन चारों आईपीओ के रिगार्डिंग, वो भी आपको मैं बताने वाला हूं, कहां पर गिरावट हुई है, कहां पर हमको बढ़त देखने को मिली है। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा दोस्तों, काफी अच्छी यहां पर आपको इंसाइट मिलने वाली है और कुछ लिस्टिंग डे स्ट्रेटेजी भी संक्षेप में हम यहां पर बात करेंगे, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। प्लीज subscribe कर लीजिए दोस्तों, चैनल को अभी तक नहीं किया है तो, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले Devyani की बात करते हैं। तो देखिए दोस्तों, तीसरा दिन समाप्त हो चुका है और जैसा हमने कल बात करी थी, अंतिम दिन यहाँ पर हमको एक धमाका देखने को मिलेगा, तो वैसा ही देखने को मिल रहा है दोस्तों। क्यू आई बीज देखिए 95 टाइम्स subscribe किया है Devyani इंटरनेशनल को। एच एन आई देखिए दोस्तों 213 गुना, मतलब चार आईपीओ दोस्तों पैरेलली ओपन है, लेकिन स्टिल आप देखिए सबसे ज़्यादा मतलब पैसा 200 गुना से भी ज़्यादा लगा है Devyani में, ठीक है। RETAIL देखिए दोस्तों 39 टाइम्स, मतलब कि भाई साहब यहाँ पर तो हद ही मचा दी है RETAIL ने। एम्प्लॉयज देखिए 4.70, ओवरऑल 116 टाइम्स, मतलब कि दोस्तों शानदार subscription हुआ है Devyani में। उम्मीद भी थी कि यहाँ पर बम्पर subscription Devyani को मिलने वाले हैं, बिकॉज ग्रे मार्केट प्रीमियम में सबसे ज़्यादा जो है प्रीमियम्स ग्रे मार्केट प्रीमियम के Devyani को ही मिल रहे थे। नेक्स्ट बात करें Krsnaa diagnostic की, तो देखिए यहाँ पर भी क्यू आई बीज ने ऑलमोस्ट 50 टाइम subscribe किया है, एच एन आई ने देखिए 116 टाइम्स, RETAIL देखिए दोस्तों 41 टाइम्स, ऑलमोस्ट मान के चलिए कि 42 टाइम्स, मतलब कि Devyani ipo से भी ज़्यादा रिस्पांस Krsnaa diagnostic को मिला है RETAIL निवेशकों के द्वारा। एम्प्लॉयज़ ने 0.96 टाइम्स और ओवरऑल 64 टाइम्स यहाँ पर subscribe हुआ है। देखिए दोस्तों 41 टाइम्स RETAIL में भी यहाँ पैसा लगा है। इस कॉलम को थोड़ा सा ऑब्जर्व कीजिएगा। अभी आगे चलते हैं। Windlas देखिए दोस्तों Q I B twenty four times, H N I यहाँ पर थोड़े से कम होते हुए नजर आए हैं 15 टाइम्स। RETAIL देखिए दोस्तों 24 टाइम्स, मतलब कि क्यू आई बीज को दोस्तों टक्कर देते हुए नजर आ रहे हैं यहाँ पर RETAIL Windlas के केस में। तो यहाँ पर भी 24 टाइम subscribe कर लिया RETAIL ने, तो ओवरऑल बाईस, बाईस गुना, ठीक है। अब जहाँ पर हम सोच रहे थे कि RETAIL के पास पैसा नहीं है, तो भैया पैसा बहुत है। जी हाँ दोस्तों, लिक्विडिटी जो मार्केट में है ना, वो आधा तो RETAIL निवेशकों की वजह से ही है। आप देखिए दोस्तों तीनों आईपीओज में 24 टाइम्स, 40 टाइम्स, 40 टाइम्स गजब का यहाँ पर पैसा लगाया है RETAIL निवेशकों ने। और एच एन आई ने दोस्तों थोड़ा कम रिस्पॉन्स दिया है यहाँ पर Windlas को, और क्यू आई बीज ने यहाँ पर सही रिस्पॉन्स दिया है Windlas को। चलिए exxaro की बात करें और ये डेटा आप देख सकते हैं दोस्तों ऑलमोस्ट पाँच बजे का डेटा है, तो ऑलमोस्ट फाइनलाइज्ड ये जो फाइनल डेटा है दोस्तों इसमें ज़्यादा वेरिएशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। Q I B seventeen times Exxaro को एच एन आई ने देखिए दोस्तों बिल्कुल ही कम पैसा यहाँ पर लगाया है। तो यहाँ पर दोस्तों मेन रीज़न ये हो सकता है कि एच एन आई ने यहाँ पर पैसा इसलिए नहीं लगाया है क्योंकि दोस्तों उनकी एच एन आई कॉस्ट जितने भी ब्याज पे उन्होंने पैसा उठाया होगा आई पी ओज में लगाने के लिए वो रिकवर नहीं हो रही होगी, तो इसलिए यहाँ पर exxaro टाइल्स और Windlas में आपको कम subscription देखने को मिला है। ये देखिए दोस्तों आप जरा फोर्टी टाइम्स exxaro को भी यहाँ पर सब्सक्राइब कर लिया है, बावजूद इसके कि भैया टी टू टी सेगमेंट में ये जो है ट्रेड टू ट्रेड सेगमेंट में है exxaro टाइल्स, इसके बावजूद फोर्टी टाइम सब्सक्राइब किया है। Employees two point five five three, overall twenty two times. तो देखिए दोस्तों गजब का subscription, मतलब बम्पर पैसा लगा है दोस्तों, मतलब कि यहाँ पर ज़बरदस्त पैसा उठाया गया है, लगाया गया है एच एन आई के द्वारा। RETAIL का तो मुझे पता नहीं दोस्तों यहाँ पर कितना पैसा भर भर के पड़ा हुआ है, जस्ट किडिंग, लेकिन हाँ पैसा बहुत लगाया है। अब बात करें दोस्तों यहाँ पर मैं सोच रहा था कि चलो एक आईपीओ में तो नंबर आ जाएगा, लेकिन दोस्तों नंबर देख के लग रहा है कि बड़ा मुश्किल होने वाला है किसी एक आईपीओ में भी अलॉटमेंट होना। तो अब दुआ ही कीजिए लक फैक्टर काम कर जाए तो आईपीओ में नंबर आ जाएगा। और मैं अपना बताऊं पर्सनली दोस्तों, मैंने चारों आईपीओज में जैसे कि मैंने आपको बताया था उसी तरीके से अप्लाई किया है। आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है, जिसने देखा है उसको पता होगा मैंने किस तरीके से अप्लाई किया है। तो देखिए थर्टी नाइन टाइम्स exxaro में तो यहाँ पर भी मुश्किल आता हुआ देखने को मिल रहा है नंबर। Windlas में चौबीस, इसमें भी कम चांसेस हैं। Krsnaa में तो और भी कम हैं, Devyani में तो लग ही नहीं रहा नंबर आएगा। तो भैया नंबर कहाँ आएगा, अब तो बस पूजा करनी पड़ेगी कि नंबर लग जाए, किसी आईपीओ में अलॉटमेंट आ जाए तो बढ़िया थोड़ा लिस्टिंग गेन बन जाए। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। बाकी देखिए exxaro टाइल्स के रिगार्डिंग दोस्तों आपको बताना चाहूँगा, टी टू टी सेगमेंट में है ये। तो यहाँ पर मेरे पास एक क्वेश्चन आया था कि क्या हम इसको लिस्टिंग डे के दिन बेच पाएंगे या नहीं बेच पाएंगे, ठीक है। देखिए दोस्तों अगर आपको अलॉटमेंट होता है exxaro टाइल्स में तो आप यहाँ पर ज़रूर उसको सेल कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिसके पास अलॉटमेंट होगा, जिसको अलॉटमेंट होगा वो ज़रूर यहाँ पर सेल कर सकता है, लेकिन जो चाहता है कि हम लिस्ट अलॉटमेंट नहीं हुआ है उसके बाद हम लिस्टिंग डे पे खरीदें तो वो सेल नहीं कर पाएगा। जी हाँ दोस्तों, वहाँ पर जो है इसमें डिलीवरी आपको उठानी ही पड़ेगी अगर आप लिस्टिंग के दिन खरीदते हैं ओपन मार्केट से। अगर अलॉटमेंट होता है तो ज़रूर आप वहाँ पर सेल कर सकते हैं, क्योंकि भैया ट्रेडिंग तो होगी ना, अगर अलॉटमेंट वाले भी नहीं बेच पाएंगे तो ट्रेडिंग कैसे होगी। तो ये है एक डाउट जो मैं क्लियर आपको करना चाहूँगा। लेकिन अगर आप लिस्टिंग देख के दिन खरीदते हैं तो आप वहाँ नहीं बेच पाएंगे, तो इसलिए थोड़ा सोच समझ के इसमें डिसीजन लीजिएगा। और क्या स्ट्रेटेजी होगी लिस्टिंग डे की वो तब आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे exxaro टाइल्स में भी और बाकी के आईपीओज में भी। तो देखिए दोस्तों subscription के बिहाफ में मैं कहना चाहूँगा कि अब मुश्किल नज़र आ रहा है यहाँ पर अलॉटमेंट, तो बस लक फैक्टर जिसका काम कर जाए और जिसने काफ़ी ज़्यादा डीमैट अकाउंट से, मल्टीपल डीमैट अकाउंट से, आई थिंक दस पंद्रह बीस अकाउंट से लगाया है, उसके चांसेस डेफिनेटली यहाँ पर बनते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन बाकियों में किसने दो तीन से लगाया है तो बहुत ही मुश्किल नज़र आ रहा है। बाकी अगर आपका लक होगा तो आपके लिए बेस्ट ऑफ लक। चलिए अगर बात करते हैं ग्रे मार्केट प्रीमियम की, तो चारों आईपीओ के ग्रे मार्केट प्रीमियम देख लेते हैं कितने हैं। तो Windlas की बात करें दोस्तों नाइन्टी का चल रहा है, जो कि करीब यहाँ पर पहले एक सौ तीस के आसपास था, तो कम हो चुका है। मतलब अब इशू प्राइस पे जो इसका 460 के आसपास है तो 20% के आपको यहाँ पर प्रीमियम देखने को मिल रहे हैं। Devyani में अगेन सिमिलर है दोस्तों, कोई यहाँ पर कमी नहीं है, मतलब कि पिछले जो है एक रुपये ज़्यादा था आई गेस, तो अब यहाँ पर बढ़ चुका है, तो करीब 70% के आसपास आप मान मान सकते हैं लिस्टिंग गेन मिलेगा। और जिस प्रकार का subscription हुआ है तीसरे दिन, हो सकता है दोस्तों पॉसिबिलिटी है कि 100% यहाँ पर लिस्टिंग गेन मिलता हुआ देखने को मिले। तो अलॉटमेंट आता है दोस्तों आपको तो काफ़ी लकी आप रहने वाले हैं। Krsnaa diagnostic में थोड़ा सा यहाँ पर हमको गिरावट देखने को मिल रही है, हालांकि 450 तक भी ये चल रहा था Krsnaa diagnostic का, लेकिन फिर कम हुआ, 400 पे आया, 370 पे आया, तो आप कह सकते हैं कि हाँ 2-3 दिन से तो कांस्टेंट चल रहा है। तो अगर बात करें तो करीब 40% के लिस्टिंग गेन यहाँ पर भी मिलते हुए देखने को मिल रहे हैं। exxaro टाइल्स में 20 कांस्टेंट है, तो करीब यहाँ पर आपको 16 से 17% के लिस्टिंग गेन देखते हुए देखने को मिलेंगे। exxaro टाइल्स में ये बात ध्यान रखिएगा दोस्तों कि अलॉटमेंट के दिन अगर आप खरीदते हैं तो वो बेच नहीं पाएंगे, इसलिए ये बात को हमेशा हमें आपको ध्यान रखनी है। अलॉटमेंट जब हो, मतलब जब लिस्टिंग डे होगा उस दिन आपको लिस्टिंग डे के दिन खरीदते हैं, अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना है तभी खरीदीजिएगा। अगर आप बी टी एस टी करना चाह रहे हैं, इंट्राडे करना चाह रहे हैं, तो आप वहाँ पर फंस सकते हैं, तो इस बात को ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो ये है दोस्तों चारों I P Os के प्रीमियम, और प्रीमियम में Windlas में हमको गिरावट देखने को मिली है। Krsnaa diagnostic ऑलमोस्ट सिमिलर है 2-3 दिन से, Devyani सिमिलर है। exxaro टाइल्स में आपको थोड़े जो है गिरावट देखने को मिली, आई थिंक 22 के आसपास चल रहा था ये, अब थोड़ी गिरावट हो चुकी है। तो यहाँ पर दोस्तों ये है ग्रे मार्केट प्रीमियम। अब बात करें अगर अलॉटमेंट आता है तो क्या करना है, तो देखिए अलॉटमेंट आता है दोस्तों, मैं आपको कहना चाहूँगा मार्केट ऑल टाइम हाई पे है, तो यहाँ पर एक बेहतर स्ट्रेटजी यही है कि आप लिस्टिंग डे गेन लेके निकल जाएं। जी हाँ दोस्तों, लिस्टिंग डे गेन लेके निकल जाएं जितना भी आपको मिल रहा है, क्योंकि और भी I P Os आने वाले हैं, पैसा बचा के रखना है, उनमें भी तो लगाना है ना, तो लिस्टिंग डे गेन लेके निकल जाइए, सबसे बेहतर ऑप्शन यही है। अगर आपको होल्ड करना ही है किसी आईपीओ को, आप चाहते हैं कि लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करें, तो आप Windlas को ज़रूर यहाँ पर बाय कर सकते हैं, अलॉटमेंट नहीं आता है तब भी। जी हाँ दोस्तों, ठीक है, तब भी कर सकते हैं, लेकिन हाँ अगर अलॉटमेंट आता है तब भी आप होल्ड कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए। नहीं तो मैं आपको कहना चाहूँगा लिस्टिंग गेन लेके निकल जाइए। अभी मार्केट दोस्तों वॉलेटाइल है थोड़ा सा, तो उस केस में आपको कहना चाहूँगा चारों I P Os में आप लिस्टिंग गेन लेके निकल सकते हैं। तो ये है दोस्तों अपडेटेड वीडियो, आई होप आपको अच्छा लगा होगा वीडियो। सारी जानकारी आपको मैंने इस वीडियो में कवर करने की कोशिश करी। अच्छा लगा वीडियो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को subscribe कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.